नमस्कार दोस्तों स्वागर थे आप सभी का रोजाना खाना में आज में आपको प्लेन डोसा, मसाला डोसा, चटनी, सामबर, एक ही साथ एक ही वीडियो में बनाना बताऊंगी बहुत ही असान है दोस्तों मसाला डोसा बनाना प्लेन डोसा बनाना और सामबर भी और चटनी भ केजी चावल की जखना है दोश्तों जब ऐसका वेटर बना रहे हो है केजी हमें सबसे पहले तो दोनों का जो पॉआercट है एक केजी रहेगा चावल तो आदा केजी डाल और यहां पर आदा चमज से भी कम हम लिए है मेथी दाना मेथी दाना बिल्कुल इसमें डालना ज़रूरी है क्योंकि ये जो उरत डाल होता है वो बादी रहता है तो उसमें बादी भी काटता है तो चावलों को आप अच्छा से पहले धो लें और डाल को भी अच्छा से धो लें किंकि डाल में भी पॉलिस होता है दोनों चीज़ों को धोने के बाद में आप इसमें पानी डालें भीगने के लिए भीगने के लिए पानी दोस्तों कम से कम दो इंच उपर तक डालें जबी जाके अच्छा से आपका दाल चावल फूलेगा बड़ा बरतन का इस्तमाल करें और यहीं पे हम मेथी दाना जो लिए थे हम वो भी डाल दीगे आप यहां पे एक कटोड़ी चना दाल भी ले सकते हैं तो ढकन से ढक के इसे 9-10 गंटा के लिए हम रख देंगे 8-10 गंटा के बाद हम पानी को ड्रेन कर दीए हैं और अब हम इसे पीशेंगे दोनों को भी मिक्स कर सकते हैं लेकिन और दाल को अलग पीसे गाता है तो आप ध्यान रखेंगा थोड़ा थोड़ा हम पानी डालते हुए इसे अच्छा से पीछ लेए कम काम एक टर्ण में आपका अधा गिलास पानी लग जाएगा और उसी साब से ज़्यादा आप पतला नहीं कीजिएगा नहीं तो आपको डोसा मराते वक्त दिक्कत होगा थोड़ा मोटा रहेगा तो आप असानी से उसमें पाने मिक्स कर सकते हैं लेकिन देखिए दोस्तों मैं इसे दो बर पीसूंगी आप बोलेंगे वो क्यूं क्यूंकि कि एक बार में बिल्कुल फाइन ग्राइंड नहीं होता है एक दाम बारिक नहीं पीसता है तो डोसा बनाने के लिए हमें बिल्कुल बारिक वेटर की ज़रूरत है देखिए कुछ इस तरीके का वेटर अपका होना चाहिए तो वेटर को हम ढखकन से ढखके और इतना जो भी आपको पसंद ले सकते हैं मैं गाजर ली हूँ और यहां पे सयन ली हूँ और कुम्डा ली हूँ छोटा छोटा पीस काटी हूँ यहां पे हम लौकी भी लिये हैं थोड़ा सा और बैगन भी ले लिये हैं और दो तिन आलू का टुकडा भी ले लिये हैं तो सभी सब सांबर में अगर सब्जिया मेल्ट अच्छा लगता है तो थोड़ा छोटा काटिएगा यहां पर 25 ग्राम के करीब इमली को भीगो दी हैं और उसके बाद इसका सारा हम पल्फ निकाल लेंगे और यहां पर देखिए एक चमच काला वाला सरसो ली हूँ यहां पर पीला सरसो भ पसंद है सांबर में हींग जाएगा सांबर में तो यह तो हो गया हमारा तड़का सांबर का सांबर को तड़का लगाने के सबसे पहले तो हम सरसो का तेल डाल रहें दोस्तों तेल आप कोई सभी इस्तमाल कर सकते हैं जैसे हमारा तेल गरम हो जाता है हम डाल देते हैं अपन सा हिंग जैसे ही तड़का हलका सा भून जाएगा हम डाल देंगे अपना सब्जियां सारी सब्जियों को आप यहीं पे एड़ करें और उसके बाद सब्जियों को हमें अच्छे से भूनना है कम से कम 5-6 मिनट इसे अच्छा से चलाते हुए मैं 5-6 मिनट भून लोंगी तो द कितना बड़िया हमारा सब्जिया भूनना स्टार्ट हो गया है गैस को यहां पे फूल रखें धकन से कवर करके इसे 5-6 मिनट तक भूने सब्जियों में जब भूनाई हो जाती तो इसका जो स्वाद है सामबर में बहुत अच्छाता है आप इस तरीके से जरूर बना के एक तो यहीं पर मैं सबसे पहले धनिया पाउडर डालूँगी तो दो चमच धनिया पाउडर छोटा चमच से एक चमच लाल मिर्च पाउडर और आधा चमच डालेंगे हम हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसर नमक तो मैं यहां पे 3-4 हरा मिर्च डाली हूं डंडी समय आप तो डंडी को हटा भी सकते हैं तो अब हमें दाल को भी एक-दो मिनट तक और मसाले के साथ भून लेना है दाल भूनने से दोस्तों जो हमारे सामबर है उसमें सोंधापन एक आता है जो की बहुत अच्छा लगता है खाने में आप जरूर इस तरीके से एक बार बनाएगा फ और मैं आपको खोल के भी दिखा रही हूं दो से तीन मिनट बोनी हूं ज्यादा नहीं बोनी हूं अब हम यही पे एक चम्मस सांबर मसाला डाल लेते हैं सांबर मसाला डाल के और मिक्स कर देंगे इस तरीके से बनाने से ना स्वाद भी अच्छा आता है समय के बचत भी जाता है तो देखिए यहाँ पे हमें पाने डालना है तो अभी तो यह दिख रहा हमारा कूकर यह आपको छोटा दिख रहा है लेकिन अगर बाद में हमें प प्रफ़तन में इसे ट्रांसपर कर दूगी क्योंकि मैं इसे कूकर में बना रहे हूं जल्दी पकने के लिए कूकर में चार भीसल में बहुत यचा सामबर बनके तयार हो जाता है अगर आप इसे पतीला में पकाईएगा तो बनता तो है लेकिन थोड़ा टाइम लगता है तो यह जो कूकर है थोड़ा छोटा है लेकिन मैं ज्यादा सामबर बनाई हूं तो तीन से चार भीसल लगवाऊंगी मैं और उसके बाद हमारा जो सामबर है वह उबल के तयार हो जाएगा तो अब हमें एक तरह चड़ा के और आप इंतजार करें या चटनी की तैयारी करें तो देखिए वीसल लाने लगा है कूकर से अब हम फटा-फट चलते हैं और तड़का रेडी कर लेते हैं चटनी के लिए भी और चटनी का सामागरी भी सारा त्यार करना है तो देखिए मैं पहले आपको खोल के दिखा जब ठंडा हो जाए कूकर जब भी खोल के से चेक करें बीना ठंडा हुए चेक ना करें दोस्तों नहीं तो यह सारा दाल हो गए अगर आपको पतला सांबर पसंद है तो थोड़ा गरम पानी करके डाल ले अगर नहीं पसंद है तो ना डाले गढ़ा ही रहन दे तड़का में ली यह है देखिए दो तिन लाल मिर्चा गड़ी पत्ता और सरसो दाना तड़का पेन में डाल के इस अच्छा से चटका बूचे तड़का अच्छा से भून जाना चाहिए जब ही परोगे आको सांबर में आता है नहीं एक उसमदर सांबर यह तर अब चटनी का मत्यारी कर चुक है तो इसका संबर भी तो देखिए हम नारियल लिए है चना दल लिए है उरत दाल लिए है और मुम्फली लिए है चार पांच का लिए लसन का लीए है तो उरत डाल डालने से नागल के चट्णी में एक अच्छा सा फ्लेवर आता है मैं आपको बताऊंगी कैसे तड़का देखिए सर्षो है मिर्ची और कड़ीपता थोड़ा सा हींग भी डालूंगी मैं अच्छा लगता है चट्णी में क्या कि मैं उरत के डाल भी डाला हूँ तो इसलिए जहां ज़रूरी है तो थोड़ा सा मैं बिल्कुल आधी चमज के बराबर तेल डालूंगी यहीं पे हम मुंफली डाल देंगे चणा दाल डाल देंगे, और उरत दाल डाल देंगे उरत दाल थोड़ा सा मैं बचा लोगी आप सोच रोगे कि ये किसली है तो ये जो चट्टनी है ना बिल्कुल हट के और आपको बिल्कुल ऐसा टेस्ट आएगा तो देखिए दोस्तों इस तरीके से आप मिर्चा अरोलासन को भी डाल लीजिए और अच्छा से भून लीजिए ज्यादा तेल के हमें अब सकता नहीं था इसलिए ज्यादा तेल नहीं डाले थे सबी चीजों को चलाते हुए भूने अगर हो सकी ति एक दो कड़ी पत्ता भी डाल ले हैं अगर आपके पास तो नहीं है तो आप कड़ी पत्ता को सुखाके Napole करके भी रख सकते हैं तो हमारे पास हरा कड़ी पत्ता मिल गया था तो मैं डाल लीजिए अच्छा से भून जाने के बाद इसे हमें ठंडा करना है तो ठंडा होने के लिए मैं ठोड़ा पाणी डल देती हूं और छोड़ देती हूं कि चंसिलेप पर ही ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम चटनी का आगय के प्रोसेस करेंगा यह ठंडा भी हो जाता है और फूल भी ज तो देखे डंठल को तो हम हटा दिये हैं एक कर रहे गया थे दो का तो इस तरीके से हम पानी समय ती डाल देंगे जब ठंडा हो जाएगा तभी बीना ठंडा हुए जार में मट डालिएगा दोस्तों नहीं ते चट्नी सारा उड़ जाएगा और आपका चट्नी खाने को नहीं मिलेगा तो देखे दोस्तों इस तरीके से थोड़ा पानी और डाल के और अब इसे हम दरदरा या फाइंड आपको जैसा पसंद हो इसा चट्नी ग्राइंड कर सकते हैं तो मैं जादा गड़ा भी नहीं रखी हूँ जादा पतला भी नहीं रखी हूँ यहां पे हम रिफाइ मैं इसको डाल के देखिएगा उरत डाल को बहुत ही जबरदस टेस्ट आएगा चट्नी में और आप इस तरीके से एक पर बना लिए चट्नी तो बार-बार जरूर बनाएगा क्योंकि इसका स्वादी गजब का है तो देखिए दोस्तों यहां पे न हम तरड़का डाल दिये हैं चट्नी में और आपको दिख रहा होगा कितना जबरदस चट्नी दिख रही है न अब यहीं पे हमें स्वादानुसा नमक मिला लेना है और लीजिए हमारा चट्नी हो गया है तयार दोसे के साथ खाने के लिए आप इसे इडली के साथ खाएं रोसे के साथ खाएं सांबर बड़ा के साथ खाएं या मेदू बड़ा के साथ खाएं सभी के साथ यह चट्नी पॉर्फेक्ट है तो लीजिए दोस्तों हम आलू वाल की छील लिए हैं पहले से ही और यहा लाल मिर्चा, थोड़ा सा कड़ी पत्ता यह हमारा मसाला डोसा लिए मसाला बनाएंगे तो देखी यहां पर हम मसाले में उच कगे हैं थोड़ा सा हलदी पॉडर मिर्ची पॉडर नमक धनिया पाउडर तो अब कड़ाई में और ख़ङें tiene leg गरम जाता है तड़का को डाल दें, तड़का डालने के बाद दोस्तों अच्छा सा इसे भून लें, चटकने लगे जब इसमें सरसो और जो मीर्चे थोड़ा सा सोंधापन हो जाए, तो यहीं पे हम डाल देंगे थोड़ा सा मुमफुली, ज्यादा तड़का भी नहीं भून लेंगे, मुमफुली और प्याज सभी को अच्छा से हम थोड़ा सा हलका ही भून के रड़ी करेंगे और यहीं पे ट्रमाटर भी डाल देंगे, थोड़ा सा अधकच्छा मुमफुली होता है न डोसा में, मसाला डोसा में, तो बहुत अच्छा लगता है आप इस तरीके से जरूर बनाईएगा आप किस तरीके से बनाते हैं दोसा यह भी बताईएगा जरूर हमें तो देखिए दोस्ते यहीं पे थूड़ा सा में हल्दी पाउडर डलती हूं दोसे तिरी मिनट मैं भून ली थी और यहीं पे थोड़ा सा नरिया पाउडर थोड़ा सा मिर्ची एसमें हम भून लेंगे रिख्ले मिल्कुल यहां पे लो मेडियम रख्यों राक्यों में अलें अब जैसे ही दो तिर मेंट और ऑंते हुए आपको यहां पे आलु करुछ थोड़ा मोटा मोटा ही तोड़ना है ज़्यादा बारिक नहीं तोड़े हैं कि हमें आप सभी का बेसावरी से इंतिजार रहता है तो अपना राय लिखना ना भूले दोस्तों कमेंट वक्स में तो देखिए हम आलूं को तो तोड़ लिये हैं थोड़ा सा हम इस तरीके से कर्ची से मैस करते हुए भून लेंगे दम बिल्कुल सुनवा लेंगे यह जो सांबर हम मैं बनाई थी ना उसमें से मैं हाप को टोली ली हूँ आप सोच रहे हैंगे यह क्यों तो सांबर इसमें डालने से ना बहुत ही अच्छा मसाला डोसा का टेस्ट होता है देखें यहां पे 12 गंट के बाद हमारा बेटर में खमीर बहुत अच्छा उठ गया था मैं आपको दिखाई और इसे फेट ली हूँ और फेटने के बाद इसमें हम एक चमच के करीब नमक एड करते हैं तो देखिए दोस्ते कितना बारिक है मैं आपको दिखा जाती हूँ देखिए यह अगर आपको थोड़ा सा पानी कियो सकता है थोड़ा सा पानी मिला है यह आप ऐसे भी बना सकते हैं तो देखिए तवा पे हम पहले से ही ओयल का ग्रीसिंग कर लिए हैं और पानी डालके कीचन कपड़ा से पोछ दिए हैं और इस तरीके से हम कर्षी से वेटर को डालते हु तो देखिए दोस्तों यह लोहे का ही तवा है कोई नौन स्टिक नहीं है आप लोहे के तवा पे भी बना सकते हैं दोसा आराम से तो बस इसे सौधानी से फेला दें और दोसा को जब फेलाते हैं वक्त आप ध्यान रखें कि मीडियम आच हो जब दोसा सूख जाए उसके बा तेल के छीटे मारके जैसे में की थी वैसी कीजिएगा और पानी मारके और जब यह क्रिस्पी हो जाए अच्छा से तो पीछे से आप मोड दीजिए तो पहला दोसा दोस्तों थोड़ा सा अच्छा नहीं मनता है दूसरा बनेगा तो और अच्छा बनेगा तो इसी तरीके से हम जितने बर बनाएंगे उतने बर तवा मैं हलका ओयल लगाएंगे और पानी से चीटा मारके पोच के और फिर दुवारा डोसा बनाते जाएंगे बहुत ही असान है दोस्तों मजाएगा आपको बनाते वक्त तो पहले तो मेरे से भी डोसा ना मोटा ही बनता था लेकिन मैं ब मोटा बनाई थी लेकिन आप लोगों का कहने के अनुशार से अब मैं दोसा बनाना थोड़ा जान गई हूं दोस्तों और बहुत अच्छा नहीं बोल सकती लेकिन बना लेती हूं तो कैसा है मारा दोसा बना है बताइए जरू आप अगर गैस पे हो सके तो तवा को घुमा घु अपने गेस्ट को सर्फ कर देती हूं उन्हें बहुत पसंद आता है दोस्तों आप बताइएगा कि मैं दोसा जो बनाई कैसा बना और आप बनाए तो कैसा बना तो देखिए यह मसला बनकर तेयार हो गया है और बहुत ही क्रिस्पी बना है अब मैं आपको सर्फ पर कर दिख बताइएगा कमेंट बक्स में तो फिर मिलती हूं दोस्तों एक नई वीडियो में अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद